सुंदरी चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया और उसका बेटा कुकू, वो तीनों माँ बेटा तो एक ही घर में रहते थे। सुंदरी चिड़िया का बेटा कुकू तो बहुत ज़्यादा शैतान था। वो हर वक्त अपनी मम्मा की बात नहीं मानता था। सुंदरी चिड़िया को तो कुकू ने बहुत ज़्यादा तंग कर रखा था। चिड़िया जो भी बात कहती वो ना मानता। कुकू बेटे, चलो अब हमें भोजन लेने जाना है, चलो आप ऐसा करो हमारे साथ चलो। हाँ हाँ भाई चलें, आप लोग भी हमारे साथ चलें, हम लोग भोजन लेने जा रहे हैं। नहीं नहीं मम्मा मैं नहीं जाऊंगा, आप जाओ, आप जाकर भोजन लेकर आओ, मुझे नहीं जाना और ना ही मैंने जाना है। अरे कुकू बेटे क्यों, तुम घर में रहकर क्या करोगे? मुझे पता है कि तुम घर में ऐसे ही फजूल डंडी मारते रहोगे। मम्मा मैंने आपको कहा है ना कि मैंने नहीं जाना, आप लोग जाएं, मेरा टाइम बर्बाद ना करें। कुकू तो ऐसे अपनी मम्मा से आगे से कहता है, मम्मा कुकू भाई तो आजकल बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गए हैं, मेरे तो ख्याल से हमें अब कुकू भाई को स्कूल में दाखिल करवा देना चाहिए। हाँ गुड़िया बेटी तुम बात बिल्कुल ठीक कह रही हो, देख लेना थोड़े से दिन ही हैं, जैसे ही न्यू एडमिशन ओपन होता है तो मैं इसको स्कूल में दाखिल करवाऊंगी, फिर स्कूल में ही उस्ताद इसका इलाज करेंगे, वो ही इसको सुधारेंगे। फिर ऐसे ही सुंदरी चिड़िया और गुड़िया वो दोनों उड़ती हुई भोजन के लिए चली जाती हैं। कुक्कू भी ऐसा करता है, वो अपने लोफर दोस्त जग्गू के पास चला जाता है। उड़ता हुआ वो सीधा अपने दोस्त जग्गू के पास चला जाता है। जग्गू भी बाहर जंगल में बैठा हुआ था। अरे आ गए हो कुक्कू, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। हाँ हाँ वो मेरी मम्मा बहन गुड़िया वो दोनों तो मेरी जान ही खा रही थी। वो कह रही थी कि हमारे साथ भोजन लेने चलो, मैं तो बस थोड़ी देर उनकी वजह से ही लेट हो गया। अच्छा अब हम लोग ऐसा करते हैं कि हम लोग चलते हैं, हम लोग जाकर उस मिठू तोते के आज सेब खाते हैं। मिठू तोते के बाग में बहुत मीठे मीठे और स्वादिष्ट सेब लगे हुए हैं। हाँ हाँ चलो चलो हम लोग ऐसा ही करते हैं। तभी फिर कुकू और जग्गू वो दोनों वहाँ से उड़ते हुए सीधा मिठू तोते के बाग में चले जाते हैं। मिठू तोते ने तो मिठू तोते ने तो अपना एक सेबों का बाग लगा रखा था, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा मीठे मीठे और स्वादिष्ट सेब लगे हुए थे। कुक्कू और जग्गू जैसे ही देखते हैं कि मिठू तोता तो एक बड़े से पेड़ के साथ टेक लगाकर सो रहा है, वो तो आराम कर रहा था। वो छुपके छुपके से जाते हैं और वो जाकर मिठू तोते के बाग में वहाँ पर बैठकर मज़े मज़े से सेब खाना शुरू कर देते हैं। कुकू मेरे दोस्त चुप करके खा लो, खा लो ये सारे के सारे सेब, जितने तुम्हें चाहिए खा लो और जो चाहिए घर के लिए वो भी ले जाओ। अरे जग्गू चुप कर जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि वो मीठू तोते को पता ना चल जाए। चुप करके सेब खाओ, ज़्यादा बातें ना करो। ऐसे ही मिठू तोते के बाग में जग्गू और कुकू वो दोनों वहाँ पर बैठकर मज़े मज़े से सेब खाते हैं। जैसे ही वो सेब खा रहे थे तो उनकी बातों की आवाज़ मिठू तोते को आ जाती है। अरे रुको रुको, चोर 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 आ गए, मेरे बाग में चोर आ गए, रुको अभी मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही मिठू तोता इतना कहता है, जग्गू और कुकू वो दोनों जल्दी से वहाँ से उड़ते हुए भाग जाते हैं। उधर दूसरी तरफ सुंदरी चिड़िया और गुड़िया वो दोनों भी भोजन लेकर वापस अपने घर जा रही थी। जैसे ही वो मिठू तोते की शोर की आवाज़ सुनती हैं तो सीधा का सीधा मिठू तोते के पास आ जाती हैं। क्यों, क्या हुआ है मिठू भाई, क्या हुआ है, आपने इतना शोर क्यों मचा रखा है? सुंदरी चिड़िया, शोर ना मचाऊं तो और क्या करूं, देखो देखो इस जंगल में कितने कितने शैतान पक्षी रहते हैं, कितने बड़े बड़े चोर हैं। मैं तो थोड़ी देर आंख क्या लगा ली, कोई चोर पक्षी मेरे बाग में आकर मेरे मीठे मीठे स्वादिष्ट सेब खा रहे थे। आज तो उनकी किस्मत जो के बचकर चले गए हैं, आइंदा जब आएंगे तो जिंदा वापस नहीं जाएंगे। मिठू भाई, आप लोग आप लोग अपने बाग की अच्छे से हिफाजत किया करें, ये पक्षी तो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, ये तो सारे के सारे पक्षी बहुत ही ख़राब हैं। ऐसे चोरी शिकारी करने से बेहतर है कि कोई चीज़ लेनी हो तो मांग कर ले लें। हाँ सुंदरी चिड़िया, मुझे भी इनकी इन्हीं बातों पर गुस्सा आता है, ये लोग बहुत चोरी करते हैं। तभी फिर सुंदरी चिड़िया और गुड़िया वो दोनों वहाँ से उड़ती हुई वापस अपने घर चली जाती है। जैसे ही वो दोनों माँ बेटी जाकर देखती हैं तो कुक्कू आगे सेब खा रहा था। कुक्कू को सेब खाते देखकर सुंदरी चिड़िया और गुड़िया समझ जाती है, मम्मा वो वो चोर मेरा भाई ही था, वो चोर मेरे ख्याल से यही थे, कुक्कू और जग्गू, इन्होंने ही मिठू अंकल के सेब चुराए होंगे। नहीं नहीं मम्मा, हमने सेब नहीं चुराए, मुझे तो मुझे मेरे दोस्त ने दिया है, अगर आपको नहीं यकीन आता तो आप लोग जाकर किकी से पूछ लें, मैं ऐसे काम नहीं करता, आप लोग बेफिक्र हो जाएं। सुंदरी चिड़िया तो आगे से कोई भी बात नहीं करती, क्योंकि सुंदरी चिड़िया का बेटा कुकू तो आजकल काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गया था, वो अपनी माँ के हाथ से काफ़ी बाहर निकल चुका था। तभी फिर ऐसे ही चंद दिन गुजर जाते हैं। कुछ दिनों के बाद कुक्कू और जग्गू वो दोनों फिर से वाहिद एक जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं। अरे काफ़ी दिन हो गए हैं कुक्कू, मैं तो कहता हूँ आज हम लोग आज हम लोग कबूतर के बाग में जाते हैं। कबूतर के बाग में मुझे पता चला है कि बहुत बड़े बड़े स्वादिष्ट और मज़ेदार वहाँ पर आम लगे हुए हैं। हम लोग जाकर कबूतर के बाग से आम खा कर आते हैं। आम का सुनते ही कुकू के मुंह में पानी आ जाता है। अरे जग्गू दोस्त, बात तो तुम्हारी बिल्कुल ठीक है, अगर हम लोग पकड़ा गए तो मेरी मम्मा मुझे छोड़ेंगी नहीं। अरे कुकू, अगर हम लोग पकड़ाएंगे तो तब ही ना, जैसे हम लोग पहले मिट्ठू को नहीं पकड़ाए तो हम लोग कबूतर को कैसे पकड़ाएंगे। फिर ऐसे ही कुकू और जग्गू वो दोनों वहाँ से उड़ते हुए सीधा कबूतर के बाग में चले जाते हैं और वो वहाँ पर जाकर कबूतर के बाग में आम खाना शुरू कर देते हैं। आम तो काफ़ी पक्के हुए थे, कबूतर तो वहाँ पर था ही नहीं। जग्गू और कुकू वो दोनों मज़े मज़े से वहाँ पर बैठकर आम खाते हैं।
तभी फिर ऐसे ही थोड़ी देर बाद कबूतर भी वापस अपने घर से सीधा बाग में आ रहा था। दूर ही जैसे उड़ता हुआ जग्गू को कबूतर दिखाई देता है तो जग्गू कुकू को बताए भी नहीं वहाँ से उड़ता हुआ भाग जाता है। कुकू तो मजे मजे से वहाँ पर बैठकर आम खा रहा था। कुकू को तो पता ही नहीं चलता, कबूतर पटक से आकर कुकू को पकड़ लेता है। अरे भागोगे कहाँ पर, आज तो आज तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, आज तो मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। फिर ऐसे ही कबूतर ऐसा करता है, वो कुकू को पकड़कर एक पेड़ के साथ बांध देता है। अरे अंकल प्लीज प्लीज अंकल मुझे छोड़ दें, आज आज नहीं छोड़ूंगा मैं तुम्हें, आज तो मैं तुम्हारी मम्मा को बता कर रहूंगा। अभी वो दोनों वहां पर बातें कर ही रहे थे, तभी तभी इतनी देर में बुलबुल उड़ती हुई भोजन की तलाश में जा रही थी। कबूतर बुलबुल को बुलाकर कहता है, अरे बुलबुल जाओ जाकर सुंदरी चिड़िया को बुला कर लाओ, उसे कहो कि अगर तुम एक घंटे के अंदर अंदर ना आई तो तुम्हारे बेटे को मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तभी फिर जल्दी से बुलबुल डॉक्टर सीधा सुंदरी चिड़िया के पास जाती है और वो जाकर सारी की सारी बात सुंदरी चिड़िया को बताती है कि कबूतर ने उसके बेटे को अपने बाग में पकड़कर बांधा हुआ है। सुंदरी चिड़िया भी जल्दी से परेशान होकर वहां पर आती है। जैसे ही वो वहां पर आकर देखती है तो कुकू तो आगे पेड़ के साथ बंधा हुआ था। मम्मा मम्मा आप आ गई। अरे अरे सुंदरी बहन, ये देखो तुम्हारा बेटा कितना बड़ा चोर है, ये हर रोज हर रोज मेरे बाग में आकर चोरी करता है, मेरे बाग में आकर मेरे फ्रूट को चोरी खाते हैं। मैं तो आज इसे छोड़ूंगा नहीं, आज तो मैं इसको पुलिस के हवाले कर दूंगा। पुलिस का सुनते ही कुकू की तो जान निकल जाती है। कुकू उधर रोए जा रहा था। फिर सुंदरी चिड़िया कबूतर से माफ़ी मांगती है, कबूतर भाई आप ऐसा करें मुझे माफ़ कर दें, मैं अपने बेटे की माफ़ी मांगती हूँ, आइंदा मेरा बेटा ऐसी कोई भी हरकत नहीं करेगा, अगर इसने आइंदा ऐसी हरकत की तो आप लोग इसको ज़रूर सज़ा देना। फिर ऐसे ही सुंदरी चिड़िया अपने बेटे कुकू को कबूतर से छुड़वाकर वापस अपने घर ले जाती है। घर जाकर कुकू अपनी मम्मा से माफ़ी मांगता है, मम्मा आप प्लीज़ प्लीज़ मम्मा आप मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा कोई भी ऐसी हरकत नहीं करूँगा। सुंदरी चिड़िया तो आगे से कोई भी बात नहीं कर रही थी, वो तो खामोश बैठी हुई थी। फिर ऐसे ही कुकू को अपनी गलती की सज़ा मिल जाती है और कुकू अपनी मम्मा के साथ वादा करता है कि वो आइंदा ऐसा कोई भी काम नहीं करेगा जिससे उसकी मम्मा की इज्जत को दाग पहुंचे। प्यारे दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप सबका धन्यवाद।